हेलो अर्जुन टंडोल कर क्यों नहीं खेले उन्होंने दो बातें बताई पहली बात शेन बॉन्ड ने बताई सिकोड में जगा बनाना आसान है लेकिन यारा में खेलना बहुत मुश्किल है दूसरी बात उन्होंने बताई कि आर्जुन टंडोल कर को बैटिंग फिल्डिंग सुधार नहीं होगी तब जाकर वो आईपियल खेल सकेंगे इसे साब जाहिर होता है कि आर्जुन टंडोल कर अच्छी परफार्मेंस नहीं दे पा रहे हैं इस वज़े से उनको आईपियल 2022 में किसी भी मैच में जगा नहीं मिली पिछले साल भी आर्जुन टंडोल कर सिकोर्ट का इस्सा थे लेकिन यारा में जगा नहीं मिली थी इस बार भी वही हुआ यारा में जगा नहीं मिली शेहन बॉन्ड ने बताया आर्जुन टंडोल कर को अभी बहुत कुछ सिखना है यारा में जगा बनाना आसान नहीं होता है एक खिलाडी के तोर पर यारा में खेलने का मतलब बैटिंग बालिंग फिल्डिंग के साथ साथ खिलाडी जबदस तेज होना चाहिए शेहन बॉन्ड मॉंबर इंडियन के कोज थे और दुनिया के सबसे बहतरी इंखिलाडी थे उन्होंने बताया कि आर्जुन टंडोल कर अच्छा किरकट खेलते हैं तो आने वाले समय में आर्जुन टंडोल कर को आईपेल में जगा मिल सकती है उन्होंने बताया जिस तरह का किरकट आरजुन टर्डॉलकर खेर रहे हैं ऐसा लग नहीं रहा है कि आरजुन टर्डॉलकर आईपेल में खेलेंगे शेन बोर्ड ने बताया आरजुन टर्डॉलकर को अभी बहुत कुछ सिखना है IPL में बहुत जबदश टेलेंटिट खिलाडी है इस वज़ा से आरजुन टर्नलकर को खेलने में बहुत ही मुश्किल आएगी आने वाले समय